तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था हबर्ड और लियो dungeon वन माइनस टेन में आ चुके हैं और हमारा गो उस मैमथ को मारकर उस एलिफेंट केव से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा होता है। वह उस मैमथ की आंख फोड़ने का डिसाइड करता है और वह उसकी आंख फोड़ने के लिए जाता है तो वह मैमथ उसको आते हुए देख लेती है। और अब आगे वह एलिफेंट गो को अपनी तरफ आता देख अपनी सूंड से अटैक करती है, जिससे गो लुढ़कते लुढ़कते वहां से दूर हट के गिर जाता है। और गो को थोड़ी देर बाद रियलाइज होता है कि उस एलिफेंट के पास फाइव नोज है। अब अगले सीन में हबर्ड और लियो आपस में डिसाइड कर रहे होते हैं कि ये ट्रेजर किसको मिलेगा। हबर्ड कहता है कि ये मुझे सबसे पहले दिखा है तो ये मेरा है। हबर्ड जब उस ट्रेजर को खोलता है तो उसके अंदर dungeon वन माइनस टेन का मैग्नीफेयर होता है, जिसे देख हबर्ड कहता है, स्टूडेंट लियो, क्या तुम्हें पता है कि ये मैग्नीफियर कहाँ पर इस्तेमाल किया जाएगा? लियो अपना मुंह फुलाते हुए मैग्नीफियर हबर्ड से छीन लेती है और कहती है, मुझे नहीं पता कि ये कहाँ पर इस्तेमाल होगा, पर इस पर मेरी नज़र भी गई थी तो ये एक तरह से मेरा भी है। ये कहकर लियो वहाँ से चले जाती है। हबर्ड भी उसके पीछे आकर कहता है कि स्टूडेंट लियो, किसी से सामान छीनना एक तरह से क्राइम है। वह देखता है कि वहाँ पे लियो नहीं होती, वह वहाँ से जा चुकी होती है। अगले सीन में हम गो को देखते हैं जो कि उस मैमथ के साथ फाइट कर रहा होता है और वह उस मैमथ की पसली पे अटैक करने की सोचता है। जैसी वह उसके करीब आता है वह मैमथ उसको अपने पास आते हुए देख लेती है और अपने सूंड से गो पे अटैक करती है। वो बचते बचाते जैसे तैसे सीढ़ियों पे आ जाता है और काफी जोर से हपहपाते हुए कहता है, बाप रे, ये तो सच में काफी ज्यादा ताकतवर है। ये मेरे सारे सरप्राइज अटैक को पहले ही भाप लेती है और मेरा फॉरवर्ड डैश इसके मूवमेंट के सामने कुछ नहीं। लेकिन रुको, मुझे इसके सभी अटैक्स का पैटर्न मिल गया। इसकी कमजोरी इसका लोअर एरिया होना चाहिए, क्योंकि मैं इस पर जैसे अटैक करने के लिए आगे बढ़ता हूँ तो इसकी मूवमेंट पहले से ज़्यादा तेज हो जाती है। अब चलो इस खेल को यहीं पे ख़त्म करते हैं। गो उसके पैटर्न को याद कर उसके सामने अपनी स्ट्रेंथ फोकस को एक्टिवेट करके खड़ा हो जाता है। वह एलिफेंट गो पे अपनी फिफ्थ नोज से अटैक कर लेती है और गो उसके अटैक से बच जाता है और अगला अटैक वो अपनी फर्स्ट नोज से करती है और सेकंड और फोर्थ नोज को एक साथ गो पे अटैक करती है। गो काफी आराम से उसके सभी अटैक को याद करते हुए बच रहा होता है। फिर वह कंटिन्यूसली अपनी सभी सूंडों को घुमाने लगती है। गो को ये ओपनिंग दिखती है और वह अपनी फॉरवर्ड डैश को एक्टिवेट करके अपनी स्पीयर से उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। गो अपना मसल इनहेंसमेंट और वेपन इनहेंसमेंट को एक्टिवेट करके उस पर अपने स्पीयर से अटैक कर देता है और वह मैमथ वहीं पे ढेर हो जाती है। सिस्टम आकर गो को बताता है कि तुमने ग्रेट मैमथ को हरा दिया है और साथ ही साथ तुम्हें 100 वोट्स भी मिल चुके हैं। गो उसके पेट के नीचे दबा होता है और वह कहता है, गलती से मैंने इसके पेट पे हमला कर कर इसका विक्टिम एरिया भी फाड़ दिया था, अब मैं इसके पेट के नीचे दब चुका हूँ और साथ ही साथ जो इसका ये मलबा है मेरी पूरी बॉडी में फैल चुका है। गो अपनी पूरी ताकत लगा के उसको उठाकर बाहर निकलने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन तभी अचानक से उसका हिप जॉइंट से आवाज आती है। गो कहता है, अब मुझे नहीं लगता कि मैं यहाँ से बाहर निकल पाऊंगा, मुझे लगता है कि अब मैं यहीं पे सड़ता रहूंगा। तभी वहाँ पे हबर्ड आता है और हबर्ड गो को देखते हुए कहता है, लगता है मैंने बहुत सारी चीज़ों को मिस कर दिया है। गो हबर्ड को देख के काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और गो कहता है, तुम तो हबर्ड हो ना, प्लीज़ मेरी मदद करो। हबर्ड ताली बजाते हुए गो के पास आता है और कहता है, क्योंकि तुम यहाँ पे मुझसे पहले आए हो तो इसलिए मैं तुम्हें दस पॉइंट दूंगा।
गो कहता है, क्या दस पॉइंट वो भी इस हालत में? क्या तुम जानते हो अगर कोई बच्चा अपने घर पे पूरे दिन बैठकर एग्जाम्स की तैयारी करता है और अगले दिन एग्जाम्स में जाने के बाद वो सब कुछ भूल जाता है तो उसका क्या अंजाम होता है? गो कहता है, अरे ये सब मजाक करना बंद करो, सबसे पहले मुझे निकालो। उसके बाद हबर्ट मैमथ को पकड़ता है और अपनी पूरी ताकत के साथ उसको उठाने लगता है। गो ये देखकर काफी ज्यादा हैरान होता है कि हबर्ट तो सही में काफी ज्यादा पावरफुल है। गो उस मैमथ से बाहर आ जाता है और सीढ़ियों में बैठकर हबर्ट को थैंक यू कहने लगता है। हबर्ट कहता है, अगर तुम्हें लगता है कि इसमें तुम्हारा ही फायदा हुआ है तो तुम गलत हो। ये देखो, मैंने इस मैमथ की पूंछ निकाल ली, अब मैं इस पूंछ का इस्तेमाल अपनी हबर्ट यूनिवर्सिटी में करूंगा, जिससे हमारी यूनिवर्सिटी आगे जाके काफ़ी ग्रो करेगी। गो की व्यूवर्स कमेंट करके कहते हैं, हे प्लीज सेव मी, ये इंसान काफ़ी ज़्यादा अजीब है, जाके इससे अपना प्राइज लो। गो हबर्ट की बात सुन के काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और गो हबर्ट से पूछता है, क्या तुम भी हबर्ट यूनिवर्सिटी से हो? मैंने पहले नोटिस नहीं किया था कि तुम्हारी कैप में हबर्ट की जगह हार्वर्ड लिखा है। ये सुनकर हबर्ट को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो कहता है, क्या अभी तूने क्या कहा? और व्यूवर्स कमेंट करके कहने लगता है, अब लगता है गो को चांटा पड़ने वाला है। तभी हबर्ट जोर जोर से हंसते हुए कहता है कि मेरा ईमानदार स्टूडेंट सच में काफ़ी ज़्यादा फनी है, तुम्हारी इंग्लिश सच में काफ़ी ज़्यादा वीक है, ना तो हार्वर्ड होता है ना तो हार्वर्ड होता है, वो असल में ह्यूबर्ट होता है। और वैसे भी जिस स्टूडेंट को नहीं पता तो उस पर गुस्सा होने का कोई फ़ायदा नहीं है। फिर ह्यूबर्ट अपनी शील्ड निकालकर गो के सामने शो ऑफ करने लगता है। गो एकदम एक्साइटेड होकर बोलता है, अरे ये तो वेरिटस शील्ड है, ये तुम्हें कहाँ से मिली? जनरल कहता है कि ये शील्ड हमारे स्कूल का एक आदर्श है। गो बोलता है कि मेरा ये मतलब नहीं था जैसा तुम कह रहे हो। फिर जनरल को कुछ अजीब सी स्मेल आती है और वो गो से दूर हटते हुए कहता है कि तुम्हें नहाने की ज़रूरत है, तुमसे पॉटी की बदबू आ रही है। फिर गो अपने कपड़े उतारकर अपनी स्ट्रीम को बंद करता है और जनरल के सामने नंगा खड़ा हो जाता है। जनरल गो से कहता है कि तुम ये क्या बकवासबाजी कर रहे हो। थोड़ी देर बाद यंगवी गो को पानी देने लगता है और गो यंगवी के पानी से नहा रहा होता है। कुछ समय बाद गो नहा लेता है और जनरल यंगवी से कहता है कि अगली बार जब मैं आऊँ तो मुझे ये सर्विस जरूर देना। तभी सामने से कोई शख्स उनको आवाज़ लगाता है और हम देखते हैं कि वह शख्स लियो होती है और हवर्ड लियो को इंट्रोड्यूस करता है कि गो इससे मिलो, इसका नाम है स्टूडेंट लियो, तुमसे मिलने से पहले मैं थोड़ी देर इससे भी मिला था। लियो के आने पर जनरल उससे अपना मैग्नीफियर मांगता है। लियो मैग्नीफियर दिखाते हुए कहती है कि जनरल मुझे माफ़ करना, ये मैग्नीफियर तुम्हारा है, मैं तो सिर्फ मजाक कर रही थी। और जनरल लियो से कहता है कि अब इसको तुम अपने पास ही रखो, अब हम लोग साथ में जाने वाले हैं। और गो अपने मन में सोचने लगता है कि टीम के साथ जाना काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि अगर किसी को भी एक आइटम मिल गया तो वह चुपचाप से इस dungeon को स्केप कर सकता है। और वे तीनों साथ में उस एलिफेंट केव से बाहर निकल जाते हैं और वो पास के किसी ट्रेजर के लिए मैप में चेक करने लगता है। तभी सिस्टम आकर बताता है कि बीजी डॉग dungeon वन माइनस टेन में आ चुका है। जनरल कहता है कि एक और फ्रेश स्टूडेंट आ चुका है, हमें उसको अपनी टीम में ज्वाइन करने के बारे में पूछना चाहिए। फिर वो बीजे डॉग को मैसेज करता है कि हमारी तीन लोगों की टीम है, अगर तुम चाहो तो हमें ज्वाइन कर सकते हो, हम लोग साथ में इस dungeon को स्केप करने के बारे में सोच रहे हैं। लेकिन वहां से कोई भी रिप्लाई नहीं आता। तो हवर्ड गो से कहता है कि हमें अब आगे बढ़ना चाहिए। फिर वे लोग एक कैट जैसी केव के अंदर चले जाते हैं और उसका अंदर का एरिया बिल्कुल जंगल की तरह होता है। और लियो बताती कि मुझे यहाँ पर एक मॉन्स्टर महसूस हो रहा है।
और सिस्टम कहता है, जब तक तुम म्यूटेंट स्पील्डन को नहीं मार देते तो तुम यहाँ से नहीं निकल सकते। तभी पीछे से एक म्यूटेंट स्पील्डन लियो पे अटैक करता है और गो उसको देखकर अपने स्पीयर से उस पर अटैक करके मार देता है। फिर वहाँ पे एक और स्पील्डन आता है जिसको लियो अपने तीर कमान से घायल कर देती है। फिर एक और स्मिल्डन गो पे अटैक करता है जिसको गो काफी आसानी से डॉज कर लेता है। फिर जनरल पीछे से उस स्मिल्डन के ऊपर कूदता है और उसको वहीं पे मार देता है। लियो, जनरल और गो इन तीनों को अपना टीम वर्क काफी ज्यादा पसंद आता है। गो अपने मन में सोचने लगता है टीम वर्क के साथ काम करना इतना भी बुरा नहीं है, जनरल हम सब में से सबसे ज्यादा स्किल्ड है। फिर वे सभी लोग मरे हुए स्मिल्डन के नाखून और दांत उखाड़ने लगते हैं। गो नोटिस करता है कि इन सभी म्यूटेंट स्मिल्डन के आगे के छह नाखून हैं और पीछे के चार, इसके पीछे कोई बड़ी मीनिंग हो सकती है। हबर्ट चिल्लाते हुए उन सबको अपने पास बुलाता है और कहता है कि मेरे पास एक बॉक्स है और उस बॉक्स के अंदर थाउजेंड पाउंड एरो होता है जिसका ग्रेड रेयर होता है और डिस्क्रिप्शन में ये होता है कि इसको सिर्फ एक बार ही इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर तुम चाहो तो इससे सन और मून को तोड़ सकते हो और इस एरो का इस्तेमाल करने के लिए तुम्हें ग्रेट सेलेस्टियल बो चाहिए होगा। गो उस एरो को हाथ में लेकर सोचने लगता है कि आखिर हमें सन को तोड़ने की क्यों जरूरत पड़ेगी और गो उस एरो को लियो को दे देता है और कहता है कि मेरे ख्याल से लियो को इसकी ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि वह धनुष का इस्तेमाल करती है और हम जल्दी ही सेलेस्टियल ब्लो को ढूंढ लेंगे। सिस्टम आकर सबको बताता है कि BJ instant beauty dungeon one minus ten में आ चुकी है और इंस्टेंट ब्यूटी का नाम सुनकर गो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। गो हबर्ट और लियो को बताता है कि हमें उसको अपनी टीम में इनवाइट करना चाहिए क्योंकि वो एक ऐसी शख्स है जिसके साथ मैंने dungeon one minus five clear किया था। हबर्ट और लियो मान जाते हैं जितनी बड़ी टीम उतना ही अच्छा। अब हम इंस्टेंट ब्यूटी को देखते हैं जो कि dungeon वन माइनस टेन में आ चुकी होती है और उसे गो का मैसेज आता है कि तुम काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुकी हो, मुझे लगा कि तुम मर गई। इंस्टेंट ब्यूटी रिप्लाई देती है कि मैं एक नंबर की बेवकूफ़ हूँ जो कि मैंने तुम्हारे बारे में सोचा। अब कुछ समय बाद गो, हबर्ट और लियो इंस्टेंट ब्यूटी के पास पहुंच जाते हैं। गो इंस्टेंट ब्यूटी को हबर्ट और लियो से इंट्रोड्यूस कराता है। गो इंस्टेंट ब्यूटी से पूछता है कि आखिर उसने चैट में ऐसा रिप्लाई क्यों किया, क्या वे हमारी टीम को ज्वाइन नहीं करना चाहती? और इंस्टेंट ब्यूटी जवाब देते है कि वो डॉग हेड मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रहा था कि मैं उसकी टीम को ज्वाइन कर लूँ। गो पूछता है तो हाँ इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई? तो इंस्टेंट ब्यूटी गुस्से में जवाब देती है कि उसने कहा था कि इसके पास मेरे से ज़्यादा बलून्स है। और हबर्ट और लियो कहते हैं कि हाँ उसने हमें भी मैसेज किया था कि हम उसकी टीम को ज्वाइन कर ले, लेकिन हमने उसके मैसेज को इग्नोर कर दिया। उन सब की ये बात सुनकर गो अपने मन में सोचने लगता है कि मैंने जब उसको मैसेज किया तो उसने मेरे मैसेज का जवाब नहीं दिया, क्या उसका मकसद सीक्रेटली टीम बनाना और मुझे बिना पता लगे फर्स्ट प्लेस पाना है? भला मैंने उसके साथ ऐसा क्या कर दिया जो कि वो मेरे साथ टीम अप नहीं करना चाहता। अब अगले सीन में हम उस डॉग हेड को देखते हैं जो कि अपनी टीम के साथ बातें कर रहा होता है। क्या तुम जानते भी हो मेरे पास कितने बैलून्स है? अगर तुम लोग मुझे फर्स्ट प्लेस दिलाने में मदद करोगे तो मैं भी तुम्हें यहाँ से आसानी से निकलने में मदद करूंगा। एक शख्स जिसके हाथ में हथौड़ा होता है वह कहता है कि तुम कह रहे हो कि हम एक मॉन्स्टर को कंट्रोल कर कर तुम्हें उसको मारने दे। और डॉग हेड कहता है कि हाँ बिल्कुल, अगर तुमने ऐसा किया तो मैं तुम्हें सपोर्ट करने के लिए बलून दूंगा। एक टोपी वाले सामुराई कहता है कि तुमने हमें पहले से ही बलून्स दे रखे हैं, आखिर तुम्हारे पास कितने बलून्स हैं? डॉग हेड कहता है कि तुम्हें इसके बारे में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। डॉग हेड कहता है कि तुम बस इतना समझ लो कि मैं एक विशाल पैसों का समुंदर हूँ जो कि कभी नहीं सूखता। मुझे एक विशाल कोरल गिल्ड मिल चुका है जो कि मुझे पैसों का पीछे से बैकअप देता है। अब तुम समझे। तभी एक और प्लेयर dungeon वन माइनस टेन में एंटर करता है जिस पर डॉग हेड की नजर जाती है। अब अगले सीन में हम गो और उसकी टीम को देखते हैं जो कि म्यूटेंट्स मिल्डन को संभाल रही होती है और इंस्टेंट ब्यूटी भी उनकी मदद करने के लिए आगे बढ़ जाती है। और कुछ ही समय बाद वे उस म्यूटेंट्स मिल्डन का काम निपटा देते हैं और गो इंस्टेंट ब्यूटी से पूछता है कि आखिर तुम मुझसे कुछ कह रही थी ना। इंस्टेंट ब्यूटी बोलती है कि हाँ, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती थी कि यहाँ पे एक और प्लेयर आया है जिसको पहले से ही डॉग हेड ने अब इन्वाइट कर लिया होगा। तभी एक और प्लेयर dungeon वन माइनस टेन में एंटर करता है और डॉग हेड से पहले इंस्टेंट ब्यूटी उसको मैसेज करने लगती है। तभी सिस्टम आकर बताता है कि सिस्टम में एक सीरियस प्रॉब्लम हुई है, dungeon वन माइनस टेन अब ओवर कंट्रोल हो चुका है और बची कुची जो भी dungeon है वो सारी नष्ट कर दी जाएगी क्योंकि सिस्टम पे किसी अननोन फोर्स ने हमला किया है। हालांकि इस सिचुएशन में dungeon एस्केप अपने आप ही सेफ मोड पे चला जाएगा। ये सब सुनने के बाद गो अपने मन में सोचने लगता है क्या ये सब उस गोट की वजह से हुआ है। सिस्टम बताता है कि सबकी रैंकिंग रीसेट कर दी गई है, अब ये dungeon अपने आप ही रनिंग कंपटीशन में बदल जाएगा। अब अगले सीन में हम डॉग हेड और उसकी टीम को देखते हैं जो कि काफी ज्यादा घबरा रहे होते हैं क्योंकि वह जिस जगह पे खड़े थे अब वह जगह अपने आप ही ऊपर उठने लगती है और ये सेम काम गो की टीम के साथ भी हो रहा होता है और देखते ही देखते वह जगह एक रनिंग ट्रैक में बदल जाती है। और सिस्टम रूल बताता है कि सब लोग स्टार्टिंग पॉइंट से दौड़ना स्टार्ट करेंगे और जो भी सबसे पहले पहुंचेगा वही जीतेगा। डॉग हेड और उसकी टीम स्टार्टिंग लाइन पर खड़ी होती है और उस लाइन को देखते हुए कहती है कि हमें इस पर दौड़ना है, मुझे नहीं लगता ये तो काफी ज्यादा डेंजरस है। अब सिस्टम आकर गो की टीम को बताता है कि अब तुम लोगों को भी स्टार्टिंग पॉइंट पे भेजा जाएगा। गो, हबर्ड, इंस्टेंट ब्यूटी और लियो वे सभी लोग टेलीपोर्ट करते हैं और स्टार्टिंग पॉइंट तक पहुंच जाते हैं और उनके सामने होती है डॉग हेड की टीम। डॉग हेड गो को देखते हुए कहता है कि तुम्हारी शक्ल ये बता रही है कि तुम्हारा नाम ही प्लीज सेव मी है। और गो डॉग हेड से कहता है कि मुझे नहीं पता कि आप क्या कहना चाहते हो। और गो असल में अपने मन में यही सोच रहा होता है अब मैं समझा इसका नाम डॉग हेड क्यों है, क्योंकि इसकी शक्ल ही डॉग जैसी है। गो डॉग हेड की टीम को देखता है जो कि उसको एक कॉस्प्ले ग्रुप की तरह लग रही होती है जिसमें से उन लोगों का नाम होता है मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन, असुरा और लिटिल लक्की। लिटिल लक्की को देखकर आप पहचान गए होंगे जो कि dungeon वन माइनस सिक्स में लास्ट में आया था। इंस्टेंट ब्यूटी ह्यूएन रीपर को अपनी टीम में ज्वाइन करने के लिए बोलती है, लेकिन डॉग हेड आकर बताता है कि इसका कोई फायदा नहीं, ये मेरी टीम का मेंबर है। इंस्टेंट ब्यूटी डॉग हेड से कहती है कि तू एक नंबर का घटिया इंसान है, तो अपनी टीम मेंबर्स को इन्वाइट करने के बजाय उनको खरीद रहा है। अब हमें रेसिंग के बारे में बताया जाता है कि ये ट्रैक मैप के अनुसार बनाया गया है। अगर 60 मिनट के भीतर कोई भी फिनिश लाइन तक पहुंच गया तो उसको ही फर्स्ट प्लेस मिलेगी और जो लोग 60 मिनट के अंदर फिनिश लाइन तक नहीं पहुंचे वो लोग हार जाएंगे। और जिस शख्स ने पिछली बार फर्स्ट प्लेस पाई थी उसको एक अवार्ड मिलेगा। अब हम देखते हैं कि गो को अवार्ड के तौर पर एक स्किल मिलती है जिसका नाम होता है हाईएस्ट लीप और उसका ग्रेड रेयर होता है। डिस्क्रिप्शन में बताते हैं एक स्किल जो तुम्हें ऊपर की ओर छलांग लगाने में मदद करती है। तुम इस स्किल का इस्तेमाल करते हुए मैक्सिमम 10 मीटर तक छलांग लगा सकते हो। तुम लोगों को सिर्फ 980 ट्रैक पर ही दौड़ना है और इसके अलावा कोई रूल नहीं है। फिर डॉग हेड अपनी सारी टीम को इकट्ठा कर लेता है और अपने मन में सोचने लगता है कि फर्स्ट प्लेस तो मैं ही पाके रहूंगा। फिर सिस्टम उनको भागने के लिए लाइन में लगने के लिए बोलता है और साथ ही में काउंटडाउन स्टार्ट कर देता है। और हम देखते हैं कि डॉग हेड गो के साथ बदतमीजी कर रहा होता है, लेकिन गो अपनी स्ट्रेंथ फोकस और स्ट्रेंथ इनहेंसमेंट और मसल इनहेंसमेंट के साथ अपनी सभी स्किल्स को रेडी करता है। काउंटडाउन खत्म होते ही डॉग हेड गो को पंच मारता है, लेकिन गो उसके पंच को डॉज करके उससे कहता है अगर मैं चाहता तो मैं भी ये काम कर सकता था। और फिर गो उसको कस के घुसा मारकर वहीं पे सुला देता है। फिर गो अपनी टीम के साथ दौड़ना स्टार्ट करता है और यहाँ पे डॉग हेड की टीम सोच रही होती है कि हमारा टीम लीडर तो यहाँ पे बेहोश पड़ा है, कि हमें उसके बिना दौड़ना शुरू करना चाहिए। फिर वह सभी दौड़ना शुरू करते हैं और कहता है कि हमें फर्क नहीं पड़ता, वैसे भी हमें इस dungeon को स्केप करना है। फिर थोड़ी देर बाद डॉग हेड की आंखें खुलती है और वह देखता है कि उसकी टीम उसके बिना ही आगे बढ़ चुकी है। उसे उन लोगों पे काफी जोर से गुस्सा आता है और वह अपने सांप से कहता है कि बोगल मुझे अभी के अभी काटो, और जो उसके हाथ में पेट स्नेक है वह उसको काट लेता है। अब अगले सीन में हम गो की टीम को देखते हैं जो कि आगे बढ़ रही होती है। तभी उनके सामने से एक बहुत बड़ा पत्थर लुढ़कते हुए आता है, जिसे देख के सभी लोग हैरान हो जाते हैं। तभी गो के दिमाग में एक आइडिया आता है और वह सभी से कहता है कि सब लोग मुझे कस के पकड़ लो, और वे ठीक ऐसा ही कर कर गो को कस के पकड़ लेते हैं। गो अपनी हाईएस्ट लीप स्किल को एक्टिवेट करके उस पत्थर के आने से पहले ही कूद लेता है और काफी सेफली उन सभी को नीचे उतार देता है। और सभी लोग गो की तारीफ कर रहे होते हैं कि प्लीज सेव मी ने सही टाइम पर अपना दिमाग चलाया। अब डॉग हेड की टीम के सामने से वही पत्थर आ रहा होता है, जिसे देखकर वे लोग उल्टे रास्ते भागने लगते हैं। फिर वे लोग देखते हैं कि उनके सामने से एक अजीब सी चीज आ रही होती है। थोड़ा बहुत ध्यान से देखने पर वे लोग देखते हैं कि वे एक मॉन्स्टर होता है, जिसे देख के वे लोग सभी काफी ज्यादा डर जाते हैं। लेकिन वह मॉन्स्टर उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाता, उल्टा वे उनके आगे जाकर उस पत्थर को रोकने की कोशिश करने लगता है। फिर एक लड़की जो कि डॉग हेड की टीम की होती है, वह कहती है कि मेरी मदद करो, ये पत्थर मेरी तरफ आ रहा है। लेकिन वह पत्थर उसको कुचल देता है और वह मॉन्स्टर सबसे कहता है कि मैं भला उसकी मदद क्यों करूंगा जो कि मुझे मॉन्स्टर कह रही है। शायद ये भूल गई थी कि कैप्टन कौन है। और कैप्टन का नाम सुनकर डॉग हेड की टीम काफी ज्यादा हैरान होती है। फिर वह मॉन्स्टर कहता है कि हाँ, तुम्हारे दिमाग में सही ख्याल आया है, ये मैं ही हूँ तुम्हारा कैप्टन डॉग हेड। अगर तुम लोग चाहते हो कि फ्यूचर में तुम लोग सेफ रहो तो मेरे साथ चलो और मुझे अपना कैप्टन मानो। उसकी ये बात सुनकर सभी लोग अपना सर झुकाकर उसको कैप्टन कहते हैं। अब अगले सीन में हम गो की टीम को देखते हैं जो कि अभी भी भाग रही होती है और वे लोग देखते हैं कि उनके सामने एक बहुत बड़ी दीवार है और वे दीवार उनकी तरफ झुककर नीचे गिरने लगती है और वे लकली उस दीवार से बच जाते हैं। लेकिन अभी मामला पानी नहीं खत्म हुआ। जब वे लोग अपने सामने देखते हैं तो उनके सामने कई सारे गोलम्स होते हैं जो कि पत्थर के मॉन्स्टर्स हैं और वे गोलम्स अपना मुंह खोलकर उन पे आग के गोले फेंकने लगते हैं, जिससे बचने के लिए इंस्टेंट ब्यूटी अपनी dungeon इन्वेंचरी से अपनी स्वॉर्ड निकालती है और उन सभी को काटने लगती है और गो अपनी स्पीयर से उनको रोकता है। फिर लियो अपने ब्लो से फायर बॉल्स पर एरो शूट करती है, लेकिन उन फायर बॉल्स पर एरो काम नहीं करते, जिसे देखकर लियो काफी ज्यादा डर जाती है। फिर वे फायर बॉल्स लियो की तरफ आते ही है, तभी वहां पर हवर्ड आकर लियो को उनसे बचा लेता है।
अब वे गोलम्स दूसरे राउंड के लिए तैयार होते हैं, लेकिन इंस्टेंट ब्यूटी और गो उनके पास जाकर उनको रोक देते हैं। फिर वे सभी लोग अपने वेपन के साथ दौड़ना स्टार्ट करते हैं। लियो हैरान होते हुए उनको सामने देखने के लिए बोलती है तो उनके सामने दो मेंटिकोर आ रहे होते हैं। वह दोनों मेंटिकोर उन पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ते ही है, लेकिन गो उनके सामने सीड्स फेंक कर उनको उधर ही उलझा देता है जैसे उसने पहले किया था। और गो और हवर्ड आपस में बात करने लगते हैं कि तुम अपने पास सीड्स तैयार रखना, क्या पता और मेंटिकोर्स आ जाए। और हबर्ट कहता है हर एक टीचर के पास उसका एक बैकअप होता है, तुम टेंशन मत लो। फिर लियो कहते हैं कि हम लोग काफी दूर आ चुके हैं, मुझे नहीं लगता कि डॉग हेड हमें पकड़ पाएगा। अब हम डॉग हेड को पकड़ते हैं जो कि गोलम्स के फायर बॉल्स को पकड़कर उन्हीं पर फेंक के मारता है, जिससे वे सभी गोलम्स टूट जाते हैं। अगर डॉग हेड यहाँ पर आ चुका है तो इसका मतलब डॉग हेड की स्पीड काफी ज्यादा तेज है और वह जल्दी ही गो को पकड़ लेगा। अब गो की टीम में लियो गो से कहते हैं कि हम काफी ज्यादा दूर आ चुके हैं तो हमें थोड़ा बहुत आराम कर लेना चाहिए क्योंकि मैं काफी ज्यादा थक चुकी हूँ। लेकिन इंस्टेंट ब्यूटी बोलते हैं कि हमें अभी रुकना नहीं चाहिए क्योंकि हमने इस रेस को आधा पार कर लिया है। लेकिन हबर्ट और गो के कहने पर वे सभी लोग रेस्ट करते हैं और हबर्ट dungeon मैप चेक करके बताता है कि हमने इस रेस को 70% कंप्लीट कर दिया है। तभी गो पानी पीते पीते रुक जाता है और वह देखता है कि वहाँ पे डॉग हेड की टीम आ चुकी है और उनके साथ में एक अजीब सा मॉन्स्टर भी होता है जो कि हम सबको पता है वह और कोई नहीं डॉग हेड ही है। फिर इंस्टेंट ब्यूटी गो पे चिल्लाने लगते हैं कि मैं जानती थी वह लोग यहाँ पर आ सकते हैं, हमें रेस्ट नहीं करना चाहिए था। फिर डॉग हेड इंस्टेंट ब्यूटी से कहता है कि इंस्टेंट ब्यूटी ये मैं तुम्हें दूसरा चांस दे रहा हूँ, मेरी साइड पे आ जाओ। और इंस्टेंट ब्यूटी को डॉग हेड की ये बात सुनकर काफी ज्यादा गुस्सा आता है और वह अपनी स्वॉर्ड निकालकर उसको मारने के लिए आगे बढ़ती है। लेकिन डॉग हेड इंस्टेंट ब्यूटी के पसली पे मारकर उसको वहां से दूर हटा देता है और इंस्टेंट ब्यूटी घायल भी हो जाती है। फिर लियो डॉग हेड पर एरो शूट करती है, लेकिन डॉग हेड उसके एरो को पकड़कर उसी के सामने तोड़ देता है और अपनी टीम को उन पर हमला करने के लिए कहता है। फिर असुरा अपने हैमर से लियो पे मारकर उसको उछाल देता है और मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन इंस्टेंट ब्यूटी की तरफ आगे बढ़ता है। फिर इंस्टेंट ब्यूटी अपनी स्वॉर्ड से मूनलाइट के अटैक से खुद को बचाती है, लेकिन अभी भी इसमें इतनी पावर नहीं होती क्योंकि डॉग हेड के पंच से वह अभी भी घायल होती है। इंस्टेंट ब्यूटी मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन की स्वॉर्ड को घुमा देती है और वक्त जाया ना करते हुए उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन उसके अटैक को मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन देख लेता है और अपनी दूसरी स्वॉर्ड से इंस्टेंट ब्यूटी के पेट पे वार करता है, जिससे इंस्टेंट ब्यूटी घायल हो जाती है और वहीं पे बैठ जाती है। मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन उसको वहीं पे छोड़ के आगे बढ़ता है। अब हम हुआन रीपर को देखते हैं जो कि उछलते कूदते हबर्ट की शील्ड के ऊपर आ जाता है। हबर्ट ये सोच ही रहा होता है कि इसको मारना काफी ज्यादा मुश्किल है क्योंकि ये काफी ज्यादा उछल कूद रहा है। फिर हुआन रीपर अपना मुंह खोलकर अपनी जहरीली गैस हबर्ट के मुंह पे छोड़ता है, जिससे हबर्ट थोड़ी देर के लिए पैरालाइज हो जाता है और लिटिल लक्की आकर हबर्ट को पकड़ के पटक देता है। गो अपनी टीम को इस तरीके से हारता देख कुछ सोच ही रहा होता है कि तभी पीछे से डॉग हेड आता है और गो पे इतना पावरफुल पंच मारता है जिससे गो एरिना से बाहर निकल जाता है, यानी कि रेसिंग ट्रैक से बाहर निकल जाता है। अब गो की टीम को निपटा देने के बाद डॉग हेड और उसकी टीम फिनिश लाइन के लिए आगे बढ़ती है और गो नीचे गिरते हुए सोचने लगता है कि मुझे कुछ करना होगा, ऐसे हम लोग कभी भी अपने घर तक नहीं पहुंच पाएंगे। फिर गो अपनी हाईएस्ट लीप को एक्टिवेट करके जमीन को छू के वापस ऊपर आ जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे जब हम एक बॉल को नीचे फेंकते हैं तो वह उछल के हमारे पास आती है, वैसे ही गो ने हाईएस्ट लीप का इस्तेमाल किया।
अब गो ऊपर आकर देखता है तो उसकी सारी टीम घायल होकर पड़ी होती है और गो अपनी dungeon इन्वेंचरी से यंगवी को बाहर निकालता है और उससे कहता है कि यंगवी, अब तुम्हें थोड़ा मेहनत करनी होगी। अब हम डॉग हेड को देखते हैं जो कि काफी ज्यादा खुश होता है गो की टीम को निपटाने के बाद, और वे लोग आगे बढ़ने लगते हैं। जल्दबाजी की वजह से वे एक साइन बोर्ड को मिस कर देते हैं जिसमें लिखा होता है हॉट स्प्रिंग। और डॉग हेड को अपनी जमीन के नीचे कुछ महसूस होता है कि तभी एक हॉट स्प्रिंग बाहर निकलकर उन सभी को आसमान में उछाल देता है और हुआन रिपर वहां से नीचे गिर के मर जाता है और साथ ही साथ स्वॉर्ड्समैन और असुरा वह दोनों भी हॉट स्प्रिंग के चपेट में आ जाते हैं। असुरा अपनी कार्ड स्किल का इस्तेमाल करते हुए अपनी कार्ड्स का एक बोर्ड बनाकर वहां से निकल जाता है और मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन अपनी ही टोपी का इस्तेमाल करते हुए हॉट स्प्रिंग के ऊपर सर्फ कर रहा है। वे दोनों सक्सेसफुल नीचे आकर बच जाते हैं और डॉग हेड और लिटिल लक्की वे दोनों साथ ही में होते हैं और लिटिल लक्की डॉग हेड से मदद मांगता है, लेकिन डॉग हेड उसकी मदद करने के बजाय उसी के सहारे से उसके ऊपर चढ़ के बच जाता है। फिर डॉग हेड कहता है कि मेरी टीम में यूजलेस बंदों का कोई काम नहीं जो कि खुद की जान भी नहीं बचा सकते। अब अगले सीन में हम गो की टीम को देखते हैं जिनकी रिकवरी यंगवी ने कर दी होती है। फिर इंस्टेंट ब्यूटी उठ के देखती है कि उसकी पेट के घाव को यंगवी ने ठीक कर दिया होता है और हबर्ट इंस्टेंट ब्यूटी से कहता है कि इंस्टेंट ब्यूटी मुझे माफ करना, मुझे तुम्हारी पहली ही एडवाइस को मान लेना चाहिए था, अगर हम रेस्ट नहीं लेते तो हम शायद फिनिश लाइन तक पहुंच जाते। इंस्टेंट ब्यूटी बोलते हैं कि रिग्रेट करने का कोई फायदा नहीं, हम लोगों ने पहले से अपना काफी ज़्यादा समय बर्बाद कर दिया है और अब वह लोग तो कब का फिनिश लाइन तक पहुंच चुके होंगे। सिस्टम आकर बताता है कि सिर्फ दस मिनट बचे हैं इस dungeon को खत्म होने में और गो गुस्से में कहता है कि हमें किसी भी हालत में वहां तक पहुंचना होगा। और इंस्टेंट ब्यूटी गो से कहती है क्या तुम्हें लगता है कि हमारे पास इतना टाइम है कि हम वहां तक पहुंच जाएंगे? गो कहता है कि मुझे नहीं पता कि हम लोग किस तरह की ट्रैप में फंस चुके हैं, लेकिन इतनी जल्दी से अपनी उम्मीद छोड़ना ये एक जल्दबाजी होगी। तो चलो मेरे साथ चलो, मेरे पास अभी भी एक आइडिया बचा है। अब हमें डॉग हेड की टीम को दिखाते हैं जो कि dungeon वन माइनस टेन के एक्सीगन तक पहुंच चुके होते हैं। डॉग हेड काफी खुश होते हुए उन दोनों से कहता है कि तुम लोगों का शुक्रिया, अगर तुम लोग आज यहाँ नहीं होते तो मुझे फर्स्ट प्लेस नहीं मिल पाती। और मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन और असुरा आपस में बात करने लगते हैं कि ये एक नंबर का कमीना है, इसने इस मुकाम को पाने के लिए अपनी टीममेट्स के लाशों का इस्तेमाल किया है। और अब हम लोग देखते हैं कि वे लोग हबर्ट की शील्ड के ऊपर बैठकर यंगवी की वाटर टेक्निक से वहां तक पहुंच जाते हैं। उन लोगों को देखकर डॉग हेड काफी ज्यादा गुस्सा होता है और सिस्टम आकर बताता है कि इस dungeon को खत्म होने में सिर्फ पांच मिनट है। और असुरा और स्वॉर्ड्समैन उन लोगों की तरफ आगे बढ़ते हैं उन लोगों को रोकने के लिए। हबर्ट अपनी शील्ड को कस के पकड़कर असुरा के फेस पे ऐसा वार देता है जिससे वह आसमान में उड़ जाता है और मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन अपनी दोनों स्वॉर्ड्स को कंपेयर करके इंस्टेंट ब्यूटी की तरफ आगे बढ़ता है, लेकिन इस बार इंस्टेंट ब्यूटी रिकवर होती है और वह मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन को वहीं पे मार देती है। मूनलाइट स्वॉर्ड्समैन घायल होने के बाद अपने आप ही नीचे गिर जाता है और उसके साथ में असुरा भी नीचे गिरता है। और अब हम डॉग हेड को देखते हैं जो कि गो पे अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। गो अपना स्ट्रेंथ फोकस एक्टिवेट करता है और साथ ही में स्ट्रेंथ इनहेंसमेंट और मसल इनहेंसमेंट को भी। और गो जब उसके पेट पे घुसा मारता है तो उसकी बॉडी का अपने आप ही मैजिक गायब हो जाता है और वह अपनी नॉर्मल फॉर्म में वापस आ जाता है। और डॉग हेड अपने पेट स्नेक से कहता है कि बोगी मुझे जल्दी से काटो, और उसका स्नेक उसको काटने के लिए आगे बढ़ता ही है कि तभी उसके सर पर एक एरो शूट होता है जो कि लियो ने मारा होता है। और वह एरो शूट करने के बाद कहते हैं कि मुझे सांपों से सख्त नफरत है। उसके बाद गो डॉग हेड के मुंह पे एक पावरफुल पंच मारता है जिससे डॉग हेड नीचे गिर जाता है। डॉग हेड के नीचे गिरने के बाद हवर्ड कहता है कि ये काफी ज्यादा घटिया इंसान था, मुझे इस पर ध्यान नहीं करनी चाहिए थी। और सिस्टम आकर कहता है कि dungeon को खत्म होने में सिर्फ एक मिनट बचा है और वह सभी लोग हेक्सागन के अंदर आकर खुद की तारीफ करने लगते हैं। तभी सिस्टम आकर उन सभी को बताता है कि स्टार एक्स रिवर टीवी पे जाने से पहले आप सभी को एक जरूरी announcement. BJ please save me ने पहली बार वोटिंग राउंड में फर्स्ट प्लेस पाई थी, लेकिन इस बार वह हार चुका है। हालांकि तुम सभी को इस dungeon को सक्सेसफुली स्केप करने पर एक इनाम चुनने का मौका मिला है। ये सुनकर वे सभी लोग काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं और गो की स्क्रीन पे और पहला अवार्ड होता है अनलिमिटेड इन्वेंटरी स्टोरेज और दूसरे में गो अपनी हाईएस्ट लीप स्किल का ग्रेड बढ़ा सकता है। गो अपनी हाईएस्ट लीप स्किल का ग्रेड बढ़ाकर उन सभी के साथ dungeon वन माइनस टेन को स्केप करता है। गो जब अपनी आंखें खोल के देखता है तो उसको अपने सामने हब दिखता है और वह हब पूरा अंटायर सिटी की जैसा दिखता है। गो काफी ज्यादा हैरान होता है क्योंकि उसने बहुत टाइम बाद एक पूरा शहर देखा है। और फिर हम देखते हैं कि गो को कोई बड़े बड़े पक्षी उठाकर कहीं लेके जा रहे होते हैं, लेकिन गो वहाँ पे अकेला नहीं होता, उसके साथ दो और बंदे होते हैं जो कि एक हुआंग चोंग टीवी से है और दूसरा स्टार एक्स टीवी से। फिर वह पक्षी गो को हवा में छोड़ देता है। गो को काफी ज्यादा हैरानी होती है कि वह पक्षी उसको इतनी ऊंचाई से छोड़ रहा है, वो भी इस हालत में। गो उस बॉल जैसे पिंजरे के अंदर था तो इसलिए उसको खास चोट नहीं आई होती है। गो जब अपने सामने देखता है तो उसी के पिंजरे जैसे वहाँ पे कई सारे पिंजरे होते हैं। गो जैसे तैसे लुढ़कता हुआ जमीन तक पहुंच जाता है और अपना पिंजरा तोड़कर उसमें से बाहर आता है। फिर गो उस शहर को देखते हुए कहता है कि मैंने बहुत टाइम बाद एक शहर देखा है। फिर गो को कहीं से आवाज आती है और वह देखता है कि उसके इन्वेंटरी से कुछ आइटम निकल रहे होते हैं। फिर वहाँ पर कुछ लोग आते हैं और वो लोग आकर गो के सभी आइटम को लूटने लगते हैं। गो को ये सब काफी ज्यादा चीप लगता है, इसलिए वह एक बंदे के मुंह पे लात मारकर उसको अपने आइटम से दूर हटाता है और दूसरे बंदे के मुंह पे घूसा मारकर उसको जमीन पे लिटा देता है। फिर तीसरा जो बंदा होता है वह ऊपर की तरफ देखते हुए सीटी मारता है। ऊपर जो भी बंदा होता है वह ऊपर टंगे एक पिंजरे की रस्सी काटता है, जिससे वह पिंजरा गो के ऊपर गिरने वाला होता ही है कि तभी एक रस्सी गो के पैर को पकड़ती है और गो को खींचकर उस पिंजरे से बचा लेती है। और वह लड़की गो से कहती है कि तुम्हारे पास अगर ज़्यादा लूट है तो तुम्हें अपने सामान का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इनके जैसे लोग दूसरों का सामान चुरा कर ही जिंदा रहते हैं। और वह लड़का उस लड़की को मारने वाला होता ही है कि तभी गो उस लड़के के पास आकर उसको धप्पा कर देता है और अपनी हाई स्लीप का इस्तेमाल कर कर ऊपर जाकर उस बंदे को भी अच्छा खासा सबक सिखाता है। उन छपरी लड़कों को मारने के बाद गो नीचे उतरकर उस लड़की का शुक्रिया करता है और उसको बताता है कि मेरा नाम प्लीज सेव मी है, आपने मेरी जान बचाई, इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। और फिर वह लड़की कहती है कि मैं तुम्हें जानती हूँ। गो हैरान होते हुए पूछता है कि तुम मुझे कैसे जानते हो, क्या तुम मेरी व्यूअर हो? और वे बताती है कि हाँ मैं तुम्हारी व्यूअर हूँ और मेरा नाम लीनी है जिसने तुम्हें बलून सेंड करे थे। गो लीनी को देख के काफी ज्यादा खुश होता है और कहता है कि मुझे तुमसे कुछ सवाल पूछने हैं। और लीनी कहती है कि अगर तुम्हें अपने सारे सवाल का जवाब जानना है तो मेरे पीछे आना होगा। और गो ठीक ऐसे ही करता है, वह लीनी के साथ चलकर एक बिल्डिंग में आ जाता है जहाँ पे वे दोनों एक लिफ्ट के अंदर होते हैं। फिर लीनी गो से ब्रॉडकास्ट बंद करने को कहती है। गो के क्यों पूछने पर लीनी बताती है कि मेरे पास कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो कि मैं ब्रॉडकास्ट में नहीं दे सकती। और फिर ब्रॉडकास्ट बंद करने के बाद वे लोग किसी टेबल पे बैठ जाते हैं और गो को कई सारे खाने की स्मेल आ रही होती है, यानी कि वे लोग किसी रेस्टोरेंट में होते हैं। फिर लीनी गो से कहती है क्योंकि तुम मेरे साथ आए हो, तुम जो चाहे खाने के लिए मंगा सकते हो, उसके पैसे मैं दूंगी।
लिनी की ये बात सुनकर गो खुश होते हुए कई सारे खाने का नाम लेने लगता है, जैसे कि चैम्पॉन, स्नो क्रैब और पॉर्क फिट। ऐसे ही कई सारी डिशेस का नाम लेकर गो और भी ज़्यादा डिशेस ऑर्डर करता है। और फिर लिनी कहते हैं कि अगर तुम इन सबको पूरा नहीं खा पाए तो फिर मैं पैसे नहीं दूंगी। और गो कहता है कि तुम इसकी चिंता मत करो, मैं ये सब खा लूंगा। और वह वेटर को ऑर्डर देकर वहां से भेज देता है। फिर गो लिनी से पूछता है कि तुम मुझसे काफी ज्यादा कैजुअली बात कर रहे हो, क्या ऐसा हो सकता है कि तुम मेरी एज की हो? फिर लिनी कहती है कि अगर तुम ऐसा सोचते हो तो तुम मुझसे ऐसे बात कर सकते हो, शायद ये बात तुम पहले से ही जानते होंगे कि मैं एक क्लैन की चार्ज ऑफ स्काउटिंग हूँ और मुझे झाड़ियों में छुपकर मार पिटाई करने का कोई भी शौक नहीं है, तो मैं ये बात तुमसे डायरेक्टली पूछती हूँ, तो बताओ क्या तुम किसी क्लैन के लिए अपनी जान खतरे में डाल सकते हो? और लिनी की ये बात सुनकर गो काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। तो आज के पार्ट में बस इतना ही। अगले एपिसोड में हम जानेंगे कि लियो, हबर्ट और इंस्टेंट ब्यूटी कहाँ पर है और उनके साथ आखिर क्या हो रहा है। तो आशा करता हूँ आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सेवन।